नमस्कार, मैं आदित्य सिंह। Maharashtra की राजनीति से अब तक तो आप इतना समझ ही गए होंगे कि सत्ता के लिए आखिर कब, कैसे, किसका प्रयोग किया जा रहा है, ये तो आपको जीता जागता उदाहरण मिल गया होगा। लेकिन आपको बता दें कि शरद पवार, जो कि राजनीति के चाणक्य कहे जाते हैं, वो इसमें माहिर है कि आखिर कब, कैसे, किसका और कहां प्रयोग करना है, समय, स्थिति और स्थान को देखते हुए। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, आइए इसे हम आपको समझाते हैं। शरद पवार जो कि राजनीति का बड़ा चेहरा है, एक बड़ी हस्ती है, एक बड़ा नाम है, आखिरकार उन्होंने महाविकास अघाड़ी सरकार के गठन के बाद राष्ट्रवादी कांग्रेस को कैसे और कब बढ़ाया, इस पर हम चर्चा करते हैं। जब महाविकास अघाड़ी सरकार का गठन हुआ दो हज़ार उन्नीस में, जब भाजपा और शिवसेना का गठबंधन हुआ था, इस गठबंधन के टूटने के बाद, आपस में मतभेद होने के बाद महाविकास अघाड़ी सरकार का गठन किया गया और इस महाविकास अघाड़ी सरकार के कार्यकाल के दौरान Uddhav Thackeray बीमार होने के चलते और इसके अलावा शिवसेना में आपसी रंजिश होने के चलते शरद पवार ने इसका पूरी तरीके से फायदा उठाना शुरू कर दिया। शरद पवार ने आखिर कैसे फायदा उठाना शुरू किया, आइए इस पर हम एक एक स्टेप करके समझते हैं। जब महाविकास अघाड़ी सरकार की कार्यकाल चल रही थी, उस दौरान शिवसेना तो परेशान थी क्योंकि उनके पक्ष प्रमुख बीमार थे और इसके अलावा उनके पार्टी के अंदर जो आंतरिक मतभेद चल रहा था, आंतरिक कलह चल रहा था, उसको लेकर। लेकिन यहाँ पर रही बात शरद पवार की, तो शरद पवार उस दौरान, चाहे शरद पवार हो या अजीत पवार हो या फिर सुप्रिया सुले हो या फिर जयंत पाटिल हो, इस तरह के जो तमाम बड़े चेहरे हैं राष्ट्रवादी कांग्रेस के पास, वो लोग Maharashtra में जगह जगह पर दौरा कर रहे थे और अपने कार्यकर्ताओं को बूस्ट कर रहे थे, जिससे उनकी पार्टी बढ़े और उन्हें ताकत मिले। और यहीं से शुरू होती है शरद पवार की चाणक्य नीति। चाहे विदर्भ की बात कर ली जाए या कोंकण क्षेत्र की बात कर ली जाए या उत्तरी Maharashtra की बात कर ली जाए, धीरे धीरे राष्ट्रवादी कांग्रेस ने अपने पांव पसारने शुरू कर दिए। और इसके अलावा मुंबई में भी महाविकास अघाड़ी सरकार के दौरान शरद पवार की पार्टी ने बखूबी अपनी पकड़ बनाई। इसके अलावा बात कर ली जाए कांग्रेस की, तो कांग्रेस के जो इस समय कांग्रेस की जो वर्तमान हालत है ये किसी से छिपी हुई नहीं है। अब कांग्रेस के लिए ये नौबत आ गई है कि कहीं ना कहीं राहुल गांधी को अब पूरे देश में भारत जोड़ो यात्रा चलानी पड़ रही है। इसके अलावा आपको बता दें, ये भारत जोड़ो यात्रा अभी तक कई स्टेट में हो चुकी है और उसका क्या रिजल्ट आया है ये भी आप, आप देख पा रहे होंगे। लेकिन अब जल्द ही Maharashtra में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा होने वाली है और उसका क्या परिणाम आने वाला है इसका भी अनुमान आप लगा सकते हैं। और इसी वजह से शरद पवार कहीं न कहीं इन सारे मौके का, इन सारे पहलुओं पर अभ्यास करते हुए इस बात का पूरी तरीके से फायदा उठा रहे थे। लेकिन कुल मिलाकर अब तक अगर महाविकास अघाड़ी सरकार से लेकर अब तक की स्थिति कांग्रेस की देखी जाए तो जहां राष्ट्रवादी कांग्रेस मजबूत होती जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस बैकफुट पर आ रही थी या फिर शिवसेना भी बैकफुट पर आते जा रही थी। नतीजन आप देख पा रहे हैं maharashtra में राजनीति की क्या कुछ स्थिति चल रही है। इसके अलावा भी अगर आप maharashtra की वर्तमान राजनीति देख लें तो सीधी तौर पर टक्कर आपको दिखेगी, एक तरफ ठाकरे हैं और दूसरी तरफ शिंदे और भाजपा है। इस पूरी स्थिति पर कहीं ना कहीं शरद पवार टकटकी लगाकर देख रहे हैं और अपने कार्यकर्ताओं को, अपनी पार्टी को बूस्ट करते जा रहे हैं। अभी तक पूरे देश में बीजेपी को राष्ट्रीय स्तर की पार्टी के रूप में देखा जाता है, लेकिन उसके बाद अब कहीं ना कहीं राष्ट्रवादी कांग्रेस भी दूसरे नंबर पर बड़ी पार्टी के रूप में देखी जा रही है, क्योंकि शरद पवार के पास में काफ़ी सारे बड़े चेहरे हैं, चाहे शरद पवार हो, चाहे अजीत पवार हो, सुप्रिया सुले हो, राजेश टोपे हो, दिलीप वलसे पाटिल हो, जयंत पाटिल हो, इस तरह के तमाम चेहरे अब शरद पवार के पास में इकट्ठे हो चुके हैं, जिससे शरद पवार पूरी तरीके से मजबूत होते नजर आ रहे हैं। ऐसे में महाविकास अघाड़ी गठबंधन से किसी को ज्यादा फायदा होते हुए नजर आ रहा है तो वो है शरद पवार। भले ही महाविकास अघाड़ी में तीन पार्टियों का गठन हुआ हो, लेकिन सबसे ज्यादा बेहतरीन तरीके से अगर किसी ने फायदा उठाया है तो वो है राष्ट्रवादी कांग्रेस। आखिर ऐसे ही शरद पवार को चाणक्य तो नहीं कहा जाता है। अब देखना ये होगा कि आने वाले चुनाव में इस पूरी रणनीति का क्या कुछ परिणाम निकल कर आता है। आज के लिए इतना ही, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।